स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का Poshan Tracker App की एक नई अपडेट में। तो Poshan Tracker App में फिर से एक नई अपडेट आई है 16.8। तो इस 16.8 में आप लोगों के लिए चार ऐसी महत्वपूर्ण अपडेट आई है जिसके बारे में आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। तो सबसे पहले देखिए हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे प्ले स्टोर जो आप लोग देख रहे हैं, इस प्ले स्टोर को सबसे पहले हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में सर्च कर लेना है पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ से अपने Poshan Tracker App को अपडेट कर लेना है। तो फाइनली यहाँ पे हमारा Poshan Tracker App अपडेट हो चुका है। यहाँ पे एरो पे आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं कि क्या-क्या इसमें बदलाव किया गया है। नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं 16.8 का ये न्यू वर्जन आ चुका है। तो चलिए अब हम लोग सीधे चलते हैं ऐप की ओर, वहीं पे आपको सभी डिटेल्स को समझाते हैं कि किस प्रकार के ये अपडेट आए हैं। तो यहाँ से हम इसको काट देते हैं। काटने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे Poshan Tracker एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे हम Poshan Tracker एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग जैसे ही Poshan Tracker App को अपडेट करके ओपन करेंगे तो आपको सबसे पहले ही एक नया बदलाव देखने को मिल जाएगा आपके होम स्क्रीन पे ही। जैसे कि यहाँ पे एक ऑप्शन ऐड किया गया था अपडेट awc लोकेशन, तो उस awc लोकेशन का जो ऑप्शन है वो आपके होम स्क्रीन से हटा दिया गया है। जैसे कि ये जो अपडेट है वो आपका चौथा नंबर अपडेट है और भी तीन अपडेट हैं जिसके बारे में आपको आगे जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए और वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आप लोग को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लोग लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो देखिए ये जो अपडेट awc लोकेशन का जो ऑप्शन है उसको हटा के कहाँ पे ऐड किया गया है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि आपके Poshan Tracker App से इस ऑप्शन को पूरी तरीके से नहीं हटाया गया है। ये जो ऑप्शन है उसको यहाँ पे मोर मेनू जो है, यानी कि जो यहाँ पे ज़्यादा वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इसी ऑप्शन में इस, अ, awc update लोकेशन को ऐड कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो नीचे से आप सेकंड नंबर ऑप्शन को देखेंगे तो ये awc लोकेशन का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। अब जब भी आप लोग awc लोकेशन को ऑन करेंगे तो मोर मेनू में जाके और यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको ये अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग सिंपली यहाँ से अपडेट करने वाले पे क्लिक करेंगे और आप आंगनबाड़ी केंद्र पे हैं तो आप अपना awc लोकेशन ऑन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से थी आपकी ये चौथी अपडेट। चलिए अब हम आप लोगों को तीसरी, दूसरी और पहली अपडेट की ओर लेके चलते हैं कि उसमें क्या-क्या बदलाव किया गया है। तो यहाँ से हम बैक कर लेते हैं और बैक करने के बाद यहाँ पे आ जाते हैं लाभार्थियों वाली कैटेगरी में, यानी कि पहले अपडेट की ओर चलते हैं। और जैसे ही लाभार्थियों वाली कैटेगरी को ओपन करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि पहला अपडेट क्या है। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है instant reflection of newly added beneficiary in the list. तो जैसे ही आप लोग new registration वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक फॉर्म खुल के आ जाएगा जिसमें कि बच्चों की पूरी डिटेल्स डाल के हम लोग सबमिट करते हैं। तो सबमिट करने से पहले एक चीज़ और आप लोगों को बताना चाहूँगा। जैसे कि यहाँ पे एक ऑप्शन को ऐड किया गया है कि is the child going to school. जैसे कि इस ऑप्शन के बारे में हमने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि किस प्रकार से इस ऑप्शन को भरा जाता है।
जैसे कि ये जो ऑप्शन है कि अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्र का बच्चा किसी दूसरे स्कूल में जा रहा है तो उस कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पे हाँ कर देना है। और अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे हैं, आपके ही आंगनबाड़ी केंद्र में आ रहे हैं, तो यहाँ पे नहीं वाले ऑप्शन को भरा जाता था पहले, लेकिन अब ऐसा नहीं। अब आप लोगों को आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे हैं, आपके आंगनबाड़ी केंद्र में आ रहे हैं, तो यहाँ पे इसको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस अपडेट के बाद यहाँ पे जितने भी बच्चे हैं उन सभी बच्चों में ये जो ऑप्शन है वो ऑटोमेटिक ही भरा रहेगा और आपको यहाँ पे भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर ये बच्चा आपके आंगनबाड़ी केंद्र में नहीं आ रहा है तो आप उस कंडीशन में यहाँ पे सिर्फ हाँ पे क्लिक करेंगे और इस फॉर्म को सबमिट कर देंगे। ठीक है, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हमने आपको बताने के लिए सभी डिटेल्स को फिल कर लिया है। फिल करने के बाद चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे सबमिट करके दिखाता हूँ कि सबमिट होने के बाद ये कहाँ पे दिखाई देगा। जैसे ही हम यहाँ पे सबमिट करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि एक सक्सेस का मैसेज आ चुका है और यहाँ पे ऐड अनदर बेनिफिशियरी और गो टू होम, तो हम लोग गो टू होम वाले पे क्लिक करेंगे और फिर से आ जाएंगे यहाँ पे तीन से छः वर्ष वाले बच्चों की कैटेगरी में। तो जैसे ही हम यहाँ पे आएंगे तो जिस बच्चे को हमने ऐड किया है नाम को सर्च करेंगे कि वो नाम यहाँ पे ऐड हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वो नाम यहाँ पे ऐड हो चुका है। अगर आपके बच्चे का या लाभार्थी का नाम ऐड नहीं होता है तो आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन में उस बच्चे का या उस लाभार्थी का नाम शो करेगा और, और कुछ टाइम बाद जो बच्चों का लिस्ट है या फिर जो लाभार्थियों का लिस्ट है उस लिस्ट में ये नाम दिखाने लगेगा। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं दूसरे अपडेट की ओर। जो दूसरी अपडेट है वो क्या है, जैसे कि यहाँ पे हम आ जाएंगे प्ले स्टोर में और आप लोगों को दिखाएंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है update profile growth monitoring migrate to lactating mother feature in disable if transaction is still in progress. तो चलिए हम लोग इसके बारे में जानते हैं कि ये क्या है। जैसे कि हम यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे हम गर्भवती महिलाओं वाली कैटेगरी को ओपन करते हैं, जिसमें कि फीचर जो दिया गया है जिसको डिसेबल कर दिया गया है, यानी pregnant women से जो लैक्टेटिंग मदर में हम लोग माइग्रेट करते हैं उसमें यहाँ पे फीचर में क्या बदलाव किया गया है। जैसे कि हम यहाँ पे गर्भवती महिला की एक कैटेगरी को ओपन किए हैं और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे profile update में आएंगे। तो यहाँ पे आने के बाद हम सबसे नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे देख पाएंगे कि जो एलएमपी डेट का ऑप्शन यहाँ पे पहले दिखा रहा था कि आप लोग इसमें कुछ भी चेंज वगैरह कर सकते थे, लेकिन इस अपडेट के बाद यहाँ पे ये सब नहीं कर पाएंगे। यानी कि आप लोग एक बार एलएमपी डेट डाल देते हैं तो आप लोग इसको फिर दोबारा चेंज नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे इस ऑप्शन को ऐड किया गया है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग चलते हैं ग्रोथ मॉनिटरिंग की ओर। जो ग्रोथ मॉनिटरिंग का ऑप्शन दिया गया है उसमें क्या बदलाव हुआ है, चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हम लोग किसी एक बच्चे के थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम लोग ग्रोथ मॉनिटरिंग वाले ऑप्शन में आ जाते हैं।
आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को प्रीवियस रीडिंग दिखाएगा और यहाँ पे आप लोग 22 दिसंबर यानी कि जिस दिन आप लोग यहाँ पे उस बच्चे का हाइट और वेट डालेंगे उस दिन का डेट यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे। और यहाँ पे आप लोग एक बात ध्यान दीजिएगा कि आप लोग दिन में एक ही बार यहाँ पे किसी बच्चे का हाइट और वेट डाल सकते हैं। चलिए मैं आप लोगों को डाल के दिखा देता हूँ। जैसे कि हमने इस बच्चे का हाइट और वेट डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे हम लोग सबमिट करेंगे। सबमिट जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपका एक बार दिन में यहाँ पे किसी भी टाइम आप लोग यहाँ पे इसको रिकॉर्ड को सफलतापूर्वक ऐड कर सकते हैं। और फिर से अगर आप लोग चाहेंगे कि हम लोग उसी दिन उस बच्चे का कोई भी हाइट वेट अगर गड़बड़ हो जाता है तो उसी दिन आप लोग उस बच्चे का हाइट वेट आप लोग सुधार नहीं कर पाएंगे। चलिए फिर से मैं आप लोगों को यहाँ पे थ्री डॉट पे लेके चलता हूँ और यहाँ पे ग्रोथ मॉनिटरिंग वाले ऑप्शन पे लेके चलता हूँ और हाइट वेट डाल के देखता हूँ कि क्या यहाँ पे दिखा रहा है। जैसे ही यहाँ पे हम उसी दिन हाइट और वेट डालने की कोशिश करेंगे तो देखिए क्या दिखा रहा है। जैसे कि हमने यहाँ पे इस बच्चे का हाइट वेट फिर से डाल लिया है। डालने के बाद जैसे ही हम यहाँ पे सुरक्षित करने वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में ही एक ऑप्शन आ जाएगा, त्रुटि वृद्धि रिकॉर्ड को दिन में आप लोग एक ही बार भर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखना है कि किस प्रकार से जो अपडेट आ रहे हैं उसी अपडेट के अनुसार आप लोगों को वर्क करना है। उसके बाद जो अंतिम अपडेट है यानी कि तीसरा अपडेट परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन के बारे में है, यानी कि आपके पोषण ट्रैकर ऐप को अनुकूल कर दिया गया है। कोई भी छोटी-मोटी अगर प्रॉब्लम आप लोगों को हो रही थी तो वो प्रॉब्लम आप लोगों को अब यहाँ पे ठीक कर दी गई है। तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप लोगों के लिए ये चार अपडेट आई थी जिसके बारे में आप लोगों को बताना काफ़ी ज़रूरी था। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पोषण ट्रैकर ऐप से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।